हेलो एब्डिवान मैं हूँ कविता और आज हम बात करेंगे कि जो मौखिक कविता हैं मत्तों की speaking skills कैसे बढाएं कवितां के साथ read out भी करें फर्स्ट है मुर्गी मा मुर्गी मा घर से निकली जोला ले बाजार चली बचे बोले चे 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 अम्मा हम भी साथ चले नेक्स है नन्ना खरगोश छोटा सा नन्ना खरगोश देखो देखो उसका जोश तू पता पता दोड़ लगाता फिर छट अजारी में चुप जाता नेक्स पोईम है तितली रानी तितली रानी तितली रानी तुम हो चंचल बड़ी सयानी डाल डाल पे जुमती हो फूल फूल को चुमती हो इतनी मस्ती में मत आओ इन पंकों पर मत इतराओ नेक्स हाथी हाथी राजा बहुत पड़े सून्ध हिलाते कहां चले कान हिलाते कहां चले मेरे घर भी आओ ना हल्वा पूरी खाओ ना नेक्स पोईम है अदरक बदरक अदरक बदरक चंपा उसमें लगा घंटा बारा बजे की छुटी में बारा मिठ्टू बैठे थे एक मिठ्टू कच्चा वही रंग का पका कोयल रानी कोयल रानी कहां मिली ये मिठ्टी वानी किसी नदी ने दावत में क्या तुझे पिलाया शक्कर पानी बादल केजे आया क्या आई सबकी करने चला सफाई दो दिये पेड दो दी घास दो दिये सब कुछ आस पा और आस और पास धुल गई पटरी धुली दुकान सडकों के तालाब बनाए बच्चे बूडे सभी नहाए एक चपाती ताती ताती एक चपाती देखी तवी पर पेट फुलाती बिली बॉसी बोली म्याओं बूख लगी है तुझको खाओं सुनकर उचली दूड चपाती बोली फिर आंके मटकाती मौसी पहले मक्खन ला फिर चाहे मुझको खा जा चंदू की नानी कहे कहानी एक था शर्बत एक था पानी नानी पिये शर्बत चंदू पिये पानी रूठ गया चंदू खतम हुई कहानी चूहे के घर नियोता है देखो क्या क्या होता है चिडिया चावल लाएगी पिल्ली घीर पकाएगी मंदर पान बनाएगा शेर मामा खाएगा मुन्ना तू क्यूं रोता है तेरा भी तो नियोता है मनी राम इतनी लंबी पूँच सटक चले मनी राम मटक चली पूँच जित्ते बड़े मनी राम उसने उतनी उनसे बड़ी पूँच लटक चले मनी राम चटक चली पूँच तब और भालू तब में छिपने आया भालू, किन्तु नहीं छिप पाया भालू, तब छोटा थो बॉलू तो मोटा, राजू बहुत अधिक था खोटा, उसने जाकर खोल दियानल, नल से निकल पड़ा छीतल जल, जल में खूब नहाया भालू, किन्तु डूब न पाया भालू, भालू, भाल झालो!